omshanti. आज हम 16 सितंबर के ईश्वर वरदान में आ पहुँचे हैं और परमात्मा कहते हैं कि कैसे जब हमारे जीवन में परिस्थितियाँ आती हैं तो हम हल्के बन करके, उड़ता पंछी बन करके कैसे उनको पार कर सकते हैं। तो देखें परमात्मा के अपने शब्दों में परमात्मा हमें गाइड करते हैं कि अपने अनादि संस्कारों को इमर्ज कर सर्व समस्याओं को पार करने वाले उड़ता पंछी भवा। अपने अनादि अनादि संस्कार मतलब क्या हो गया? जब हम इस धरती में आए नहीं थे तो हम कितने पवित्र थे, हमारा मन कैसा था, हमारी भावनाएँ कैसी थी, हमारी सोच कैसी थी, हम कितने पवित्र थे। ये जो संस्कार हमारे, वो ओरिजिनल संस्कार है, लेकिन हमने अभी आकर के ईर्ष्या, घृणा, नफरत, ये सारी चीज़ें जो हमने बदला लेने की भावना, ये हमने जो सोची हुई हैं, बददुआएँ देना, ये सारी हमारी अनादि संस्कार नहीं है। ये अभी हमने जन्म लेते लेते, बुराइयाँ देखते देखते, बुरा होते होते अपने साथ में, अपने अंदर कड़वापन, अपने अंदर विष जैसी चीज़ें हमने पैदा करनी शुरू कर दी, पालनी शुरू कर दी। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि उनको मत यूज़ करो, वो तुम्हें और फंसाएँगी, तुम्हें समस्याओं में और फंसाएँगी। तुम यूज़ करो तो सही रीजनिंग जो कि परमात्मा की गाइडेंस के द्वारा कि तुम, तुम्हारे अंदर कितनी शांति, पवित्रता, ज्ञान, शक्ति, ये सारी चीज़ें हैं ऑलरेडी। और ये इन संस्कारों को इमर्ज करो कि मेरे को जो भी सिचुएशन आएगी मेरे को उसमें शक्तिशाली होना है, मुझे पवित्रता से चलना है, मुझे नम्रता से चलना है, मुझे सादगी से बात करनी है, मुझे सभ्यता से आगे बढ़ना है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो इस परमात्मा कहते हैं कि अपने अनादि संस्कारों को इमर्ज कर सर्व समस्याओं को पार करने वाले उड़ता पंछी भवा। आप सब अनादि रूप में हो ही उड़ने वाले, लेकिन बोझ के कारण उड़ता पंछी के बजाय पिंजड़े के पंछी बन गए हो। और बोझ कहाँ से आता है? बोझ तब आता है जब हम व्यर्थ संकल्प बहुत चलाते हैं, क्या होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, क्या बोला, इसने ऐसे कर दिया तो क्या होगा, हमारी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी, या ये इसके कारण हो रहा है, इसने अगर ये नहीं किया होता, वो लोग ही ऐसे हैं। हम ब्लेम करते हैं, कंप्लेन करते हैं, कड़वापन अपने अंदर पैदा करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं तुम्हारे अंदर सॉल्यूशंस की जगह प्रॉब्लम्स दिखनी शुरू हो जाती हैं। फिर अब फिर से अनादि संस्कार इमर्ज करो। अनादि संस्कार में हमारे अंदर क्या होता है, सिंप्लिसिटी होती है, हमें किसी को ब्लेम नहीं करते हैं। जो जो हमारे अंदर खुशी के संस्कार हैं, सादगी के संस्कार हैं, सबके प्रति अच्छी भावना के संस्कार, हम उन्हीं के थ्रू आगे बढ़ते हैं और ये सोचते हैं कि जो भी विघ्न आ रहे हैं वो हमें आगे बढ़ाने के लिए आ रहे हैं। अर्थात फरिश्ते रूप में स्थित रहो। फरिश्ता मतलब जिसका फर्श की बातों से कोई रिश्ता नहीं, कौन क्या बोल रहा है, कौन कैसे कर रहा है, कौन किसके बारे में क्या बोल रहा है, भारी नहीं करना अपने आप को। इसी को ही सहज पुरुषार्थ कहा जाता है। इजी पुरुषार्थ, इजी वर्क, स्पिरिचुअल वर्क। उड़ता पंछी बनेंगे तो परिस्थितियाँ नीचे और आप ऊपर हो जाएँगे। परमात्मा, उड़ता पंछी मतलब ऊपर उड़ना, परमात्मा की याद में रहना, परमात्मा से गाइडेंस मांगना, उनसे बातें करना, उनसे अपना साथी बनाकर उनसे बातें करना, अपने मन के अंदर क्लैरिटी लेके आना, क्योंकि अगर कोई ऐसा साथी होता है, फ्रेंड होता है जिसका मन बहुत कड़वा है, जो कि चाहता है आपको अच्छा ना हो, अगर आप उससे बात करोगे तो वो आपको गलत गाइडेंस दे सकता है, राइट? आपको उल्टा सिखा सकता है या आपको बहुत ईगोइस्टिक बना सकता है। अरे तुम्हें ऐसे कर दिया, तुम्हें तो ऐसा करना चाहिए, तुम्हें तो रिवेंज लेना चाहिए, तुम्हें दिखा, वो हमें गलत गाइडेंस गाइडेंस दे सकते हैं। लेकिन परमात्मा से अगर हम एज अ फ्रेंड बात करें तो परमात्मा हमें कभी भी ये गलत गाइडेंस नहीं देंगे। हमें उल्टा वो हमारे अंदर ऐसी फीलिंग्स डाल देंगे कि इस तरीके से आगे बढ़ो। यही सर्व समस्याओं का समाधान है। ना कोई फ्रेंड ना कोई रिलेटिव हमें हेल्प कर सकता है, परमात्मा ही हमें हेल्प कर सकते हैं, गाइड कर सकते हैं। तो ये सबको सिखाया जाता है brahmakumaris में, बस इसको हमें प्रैक्टिस करना है अपने लाइफ में, जब सिचुएशंस आती है उनको हमें अप्लाई करना है। omshanti इसके साथ।